Lines and roles. इस एडिटोरियल में हम बात करेंगे कि गवर्नर जो है उसकी, उसके क्या रोल्स हैं, क्या उसकी भूमिकाएँ हैं और क्या उसकी लिमिटेशंस हैं कि भाई ये उसकी लाइंस हैं और इनको उसे क्रॉस नहीं करना चाहिए, कि भाई क्या उसकी सीमाएँ हैं। The time may have come, कि शायद समय हो गया है, शायद समय आ गया है, फॉर क्लैरिफाइंग, कि इस बात को स्पष्ट किया जाए, the role and functions of governors, कि भाई गवर्नर्स जो है उसकी भूमिकाएँ और उसके कार्य क्या-क्या हैं, इनको जो है स्पष्ट किया जाए। Signs of a confrontation between Raj Bhavan and the elected government in a state are not infrequent in the country. देखो यहाँ पर नॉट लिखा हुआ है और इसके बाद में इनफ्रिक्वेंट, तो ये क्या है, इनफ्रिक्वेंट पहले से ही एक नेगेटिव शब्द है, इसके आगे आपने नॉट लगा दिया, तो इस तरह से जब दो बार आप नेगेटिव का प्रयोग करते हो तो वो बन जाता है पॉजिटिव, यानी कि नॉट इनफ्रिक्वेंट की जगह हम लिख सकते थे फ्रीक्वेंट, not infrequent की जगह हम लिख सकते थे फ्रीक्वेंट। कि इस तरह के चिन्ह, कन्फ्रंटेशन का मतलब होता है टकराव, है ना, टकराव, आमना सामना, एक तरह की लड़ाई। तो राजभवन, राजभवन है, राजभवन का मतलब है यहाँ पर गवर्नर का ऑफिशियल निवास। तो गवर्नर और जो चुनी हुई सरकार होती है उनके बीच किसी राज्य में टकराव होना, ये कोई मतलब ये एक फ्रीक्वेंट बात है, देश में ऐसा होता ही रहता है। Are not infrequent in the country, कि भाई इस तरह की जो तनातनी है वह देश में लगातार हमें देखने को मिलती है। The onus often appears to be on the chief ministers. Onus का मतलब है दायित्व, रेस्पॉन्सिबिलिटी। ऑनस के बाद में हम प्रयोग करते हैं ऑन प्रेपोजिशन का। द ऑनस ऑन, कि भाई अब ये जिम्मेदारी किस पर है। The onus often appears to be on the chief minister, कि जिम्मेदारी अक्सर जो है वह मुख्यमंत्री के ऊपर प्रतीत होती है। टू एवर्ट, एवर्ट का मतलब होता है बचना, टालना किसी चीज़ को। अ कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस, कि एक संवैधानिक संकट को क्रिएट होने से जो है बचा जाए, कि भाई एक संवैधानिक संकट उपस्थित ना हो, इसके लिए जिम्मेदारी बनती है मुख्यमंत्री की कि वह इस तरह की सिचुएशंस को टालने की कोशिश करे। यानी कि अगर इस तरह से कोई टकराव की स्थिति उत्पन्न होती है चुनी हुई सरकार और गवर्नमेंट के बीच में, तो इस सिचुएशन से बचा जाए। As evidenced by Pinarayi Vijayan trying to buy peace with a miffed governor. As evidenced, जैसा कि प्रमाण के रूप में हमें देखने को मिला कि भाई मिस्टर पिनाराई विजयन जो हैं trying to buy peace, trying to buy peace का मतलब होता है कोशिश करना कि भाई शांति बनी रहे।
With a miffed governor. Miffed का मतलब होता है एनॉयड, मतलब जो किसी बात को लेकर नाराज है। तो जो गवर्नर हैं Arif Mohammad Khan, rather than, rather than का मतलब है के बजाय, परस्यू का मतलब है फॉलो करना, किसी चीज़ का अनुसरण करना। अ कन्फ्रंटेशनल कोर्स, कोर्स का मतलब है यहाँ पर मार्ग, कन्फ्रंटेशनल का मतलब है टकराव से भरा हुआ। तो एक तरीके से टकराव से भरे हुए मार्ग को फॉलो करने की बजाय मिस्टर पिनाराई विजयन जो हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान है ना, जो कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है मिफ्ड। अगर कोई व्यक्ति मिफ्ड होता है ना, इसका मतलब है वो किसी बात को लेकर नाराज़ है। तो ये जो नाराज़ गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान, इनसे टकराने की बजाय मिस्टर पिनाराई विजयन ने कोशिश की कि जो है शांति का रास्ता निकल आए। Over several issues in recent times, और ऐसा कई मुद्दों पर हुआ है, several issues in recent times, कि अभी हाल ही के समय में कई मुद्दों पर जो है ये बात हमें देखने को मिली है। One way of seeing these developments is to attribute them. One way of seeing these developments, कि ये जो भी विकास हुए हैं, एक तो आप इनको इस तरह से देख सकते हो, एक तरीका ये है देखने का, टू एट्रीब्यूट देम। देखो एट्रीब्यूट का मतलब होता है श्रेय देना, किसी चीज़ का श्रेय देना। To attribute them to the appointment of those who have been politically active, politically active in the recent past as governors and the partisan role they play as agents of the centre. तो देखो इस तरह की जो घटनाएँ सामने आती हैं इनको एक तो इस तरह से देखा जा सकता है, क्या दीज डेवलपमेंट्स की ये जो कुछ भी विकास हुए हैं, ये जो कुछ भी घटनाक्रम हमें देखने को मिले हैं, तो एक तो कारण हम ये दे सकते हैं, एक तो एट्रीब्यूट हम ये दे सकते हैं to the appointment of those, कि उन लोगों की नियुक्ति की गई गवर्नर के रूप में, appointment of those who have been politically active, जो कि राजनीतिक रूप से सक्रिय रहे हैं इन द रिसेंट पास्ट, अभी हाल ही के कुछ पिछले समय के दौरान, एज गवर्नर्स, गवर्नर्स के रूप में। And the partisan role, partisan का मतलब होता है पक्षपातपूर्ण, they play as agents of the centre, और वे सेंटर के एजेंट्स के रूप में जो है, सेंटर के एजेंट के रूप में पक्षपातपूर्ण रोल जो है अदा करते हैं। तो इससे भी जो है कन्फ्रंटेशनल सिचुएशन क्रिएट होती है। हाउएवर, हालाँकि, the problems may have to do with the way they understand their own powers. हालाँकि एडिटोरियल आगे बताता है द ये जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं इनका लेना देना हो सकता है, may have to do with the way, कि भाई जिस तरीके से they understand their own powers, जिस तरीके से गवर्नर्स उनकी स्वयं की पावर को समझते हैं, ये भी एक कारण हो सकता है टकराव की स्थिति निर्मित होने का।
Constrained by the aid and advice. देखो एड एंड एडवाइस का मतलब, एड का मतलब है सहायता, एडवाइस का मतलब है सलाह। तो हमारा संविधान क्या कहता है गवर्नर के बारे में कि भाई कॉन्स्ट्रेंट बाय, कॉन्स्ट्रेंट का मतलब है कि गवर्नर को जो है सीमित किया गया है by the aid and advice clause in their routine functioning, कि भाई गवर्नर का जो फंक्शन है ना, उसका जो रूटीन फंक्शन है, तो उसमें संविधान के माध्यम से एक क्लॉज जोड़ा गया है और उसमें कहा गया है कि भाई गवर्नर जो है एक सलाहकारी व्यक्ति के रूप में है ना, कि भाई गवर्नर जो है क्या करेगा कि भाई गवर्नर की पावर्स जो है वे लिमिटेड होंगी और वह क्या करेगा, एक तरीके से एडवाइसरी के रूप में काम करेगा, है ना, सलाह देने वाले व्यक्ति के रूप में जो है काम करेगा। लेकिन इसके बावजूद भी some governors seem to be using, कि कुछ गवर्नर्स जो हैं वे ऐसा करते हुए प्रतीत होते हैं, seem to be using the discretionary space. देखो डिस्क्रेशनरी स्पेस का, स्पेस का मतलब हो गया कि भाई आपको गुंजाइश है आपके पास, है ना। डिस्क्रेशनरी का मतलब होता है, जब हम बोलते हैं ना कि किसी के पास डिस्क्रेशनरी पावर है, डिस्क्रेशनरी का मतलब है कि आप अपने स्वयं के विवेक का इस्तेमाल कर सकते हो कि भाई ये मतलब आप अपनी इंडिविजुअल चॉइस या आप अपने इंडिविजुअल जजमेंट का प्रयोग कर सकते हो, उसको बोलते हैं डिस्क्रेशनरी पावर। तो लेकिन कुछ गवर्नर जो हैं अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का प्रयोग करते हुए प्रतीत होते हैं, available to them. Discretionary power जो है उनको अवेलेबल कराई गई है संविधान के द्वारा। To keep regimes on tenterhooks. देखो रेजीम्स का मतलब होता है शासन, व्यवस्था, सिस्टम, और आगे ये जो शब्द लिखा हुआ है ना, keep someone on tenterhooks, keep someone on tenterhooks, इसका मतलब है इस बात का कारण होना कि लगातार जो है किसी व्यक्ति को जो है चिंता में बनाए रखना, लगातार किसी व्यक्ति को जो है एक्साइटमेंट में बनाए रखना, है ना, चिंता, चिंता में बनाए रखना। तो गवर्नर जो है अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का जो है, जो उनको उपलब्ध है उसका प्रयोग करते हुए प्रतीत होते हैं, और इस पावर के माध्यम से वे जो शासन है, जो आप कह सकते हो कि जो सरकार है, उसको चिंतित बनाए रखते हैं, है ना, उसको जो है एंग्शियस बनाए रखते हैं। A constitution bench of the Supreme Court laid down, देखो ले डाउन का मतलब होता है निर्धारित करना, है ना, प्रेस्क्राइब करना। तो एक संवैधानिक पीठ है ना, सुप्रीम कोर्ट ने जो है एक फैसला या सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बातें रखी थी, कब, 1974 में, that the president and governor shall exercise their, exercise का मतलब है यहाँ पे आपकी जो पावर है उसका प्रयोग करना, their formal constitutional powers only upon and in accordance with the advice of their ministers. Save, save यहाँ पर आया है प्रेपोजिशन के रूप में। सेव का मतलब है एक्सेप्ट, है ना, सेव का मतलब है यहाँ पे एक्सेप्ट।
कि मतलब के को छोड़कर, है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने 1974 में इस बात को रखा था, इस बात को प्रेस्क्राइब किया था कि प्रेसिडेंट और गवर्नर जो हैं वे अपनी पावर का प्रयोग करेंगे, exercise their formal constitutional powers, कि आधिकारिक रूप से जो संवैधानिक शक्तियाँ प्रेसिडेंट और गवर्नर को दी गई हैं उनका वे प्रयोग करेंगे ओनली अपॉन, कब? Only upon and in accordance with, accordance with का मतलब है के अनुरूप, एडवाइस ऑफ देयर मिनिस्टर्स, कि जो उनके मिनिस्टर्स हैं उनकी एडवाइस के अनुसार वे अपनी पावर का प्रयोग करेंगे और जब उनकी एडवाइस मांगी जाएगी तभी वे अपनी एडवाइस देंगे। सेव यानी कि कुछ बातों को छोड़कर, है ना, save in a few well known exceptional situation, कि कुछ अप, कुछ अपवादिक स्थितियाँ हो सकती हैं, कुछ एक्सेप्शनल सिचुएशंस हो सकती हैं कि भाई कुछ अपवादपूर्ण केसेस हो सकते हैं, उनको छोड़कर, उनको छोड़कर बाकी सभी केसेस में राष्ट्रपति और गवर्नर जो हैं वे मिनिस्टर्स की सलाह के अनुरूप जो है काम करेंगे। तो कुछ अपवाद वाली सिचुएशंस हो सकती हैं और वे जो अपवाद वाली सिचुएशंस हैं ऑल्सो इलस्ट्रेटिवली लिस्टेड, लिस्टेड का मतलब है कि भाई उनकी भी एक सूची बनाई गई है कि कौन-कौन सी जो है अपवाद वाली, कि कौन-कौन सी परिस्थितियाँ जो है वे अपवाद वाली हो सकती हैं, तो उनको भी जो है एक सूची के माध्यम से बताया गया है। इलस्ट्रेटिवली, इलस्ट्रेटिवली का मतलब है कि उनको भी जो है एक्सप्लेन किया गया है ठीक तरीके से। येट फिर भी there is the extraordinary situation of some governor, extraordinary का मतलब है असाधारण, सिचुएशन ऑफ सम गवर्नर्स, कि कुछ गवर्नर्स के संबंध में हम देखते हैं कि बड़ी ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन है कि not acting upon request to grant clemency, not acting upon, act upon का मतलब है काम करना, request to grant clemency, grant का मतलब है प्रदान करना और क्लेमेंसी का मतलब होता है राज क्षमा। जैसे मान लो किसी व्यक्ति को फांसी की सजा मिली हुई है तो गवर्नर या राष्ट्रपति के पास पावर है क्या, किस बात का, क्लेमेंसी का, राज क्षमा, उस व्यक्ति को क्षमा देने का, क्लेमेंसी। तो कई केसेस में हमें ये देखने को मिला कि गवर्नर्स ने जो है एक्शन नहीं लिया। भाई गवर्नर्स से जब रिक्वेस्ट की गई कि गवर्नर जो है क्लेमेंसी प्रदान करे तो गवर्नर ने एक्शन नहीं लिया। और असेंट, असेंट का मतलब होता है अपनी सहमति देना टू बिल्स, और कई मौक़ों पर हमें देखने को मिला कि गवर्नर ने क्या किया, कई बिल्स को, कई विधेयक को अपनी मंजूरी नहीं दी। And in one instance in Tamil Nadu, और एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण हमें देखने को मिलता है तमिलनाडु में, उसमें हमें क्या देखने को मिला, अ रिलक्टेंस। रिलक्टेंस का मतलब होता है इच्छुक ना होना, टू रिजर्व, रिलक्टेंस का मतलब है कि भाई आप जो है विलिंग नहीं हो, राजी नहीं हो आप। To reserve for the president's consideration a bill that expressly requires presidential assent. अब देखो तमिलनाडु में एक केस हमारे सामने ये सामने आया कि गवर्नर जो है वह इच्छुक नहीं थे, राजी नहीं थे किस बात के कि भाई एक बिल था और उस बिल के लिए कंसीडरेशन का मतलब होता है विचार, कि भाई उस बिल के लिए ज़रूरी था कि उस बिल पर राष्ट्रपति जो है अपने राष्ट्रपति जो है विचार करे। वो एक ऐसा बिल था दैट एक्सप्रेसली रिक्वायर्स कि वह बिल जो है मतलब उस बिल में इस बात को बिल्कुल अभिव्यक्त किया गया था, उस बात में इस बात की रिक्वायरमेंट थी, ये ज़रूरी था कि प्रेसिडेंशियल असेंट मिले, यानी कि राष्ट्रपति की उस बिल में सहमति मिले। Because of obvious conflict with a central law. क्यों? क्योंकि वो बिल कुछ ऐसा था, बिकॉज ऑफ अ ऑब्वियस, ऑब्वियस का मतलब है बिल्कुल स्वाभाविक, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब है संघर्ष, विथ अ सेंट्रल लॉ। वह बिल एक ऐसा बिल था जिसके अंतर्गत हमें ये देखने को मिल रहा था कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के जो कानून हैं उनमें टकराव देखने को मिल रहा था। तो कोई भी ऐसा बिल होता है जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार में टकराव देखने को मिलता है तो उस बिल के लिए राष्ट्रपति की मंजूरी जरूरी होती है। लेकिन तमिलनाडु के गवर्नर ने क्या किया, उस बिल को रिजर्व करके रखा, उस बिल को रोके रखा और राष्ट्रपति के पास विचार विमर्श के लिए नहीं भेजा। Much of the conflict arises, कि ज़्यादातर जो कलह की स्थिति, ज़्यादातर जो संघर्ष की स्थिति, अराइज का मतलब है उठना, पैदा होना, due to the constitution itself, कि ज़्यादातर जो संघर्ष की स्थिति पैदा होती है वह संविधान के कारण ही होती है। It fixes no time frame, हमारा संविधान जो है एक टाइम लिमिट निर्धारित नहीं करता गवर्नर के लिए कि गवर्नर किसी बिल पर एक्शन ले, इसके लिए कोई टाइम लिमिट हमारे संविधान के द्वारा निर्धारित नहीं की गई है। एंड कंटेन्स इन आर्टिकल 163, और हमारे संविधान में, कंटेन का मतलब है शामिल होना, और हमारे संविधान में आर्टिकल 163 में ये बात भी शामिल की गई है, क्या? एन अनयूजुअल पावर, मतलब बहुत ही असाधारण शक्ति गवर्नर को दी गई है, to choose what is in their discretion. मैंने बताया था आपको डिस्क्रिशन का मतलब होता है आपका स्वयं का जजमेंट, आपकी स्वयं की चॉइस। तो डिस्क्रिशनरी पावर गवर्नर को दी गई है, what is in their discretion and what is not. तो गवर्नर को जो है कहा गया है 163 के तहत, आर्टिकल 163 के तहत, कि वह क्या अपने हिसाब से कर सकता है।
With the courts being barred from, और इस आर्टिकल 163 के तहत ही जो अदालत है, कोर्ट्स है, बीइंग बार्ड फ्रॉम, उनको रोका गया है, being barred from inquiring into, inquire into का मतलब है जांच करना, है ना, किसी मामले के अंतर्गत जांच करना, into whether any advice and if so what advice was given. और जो अदालतें हैं उन अदालतों को जो है रोका गया है, यानी कि अदालतों को ये अधिकार नहीं है कि वे जो है इस चीज़ के अंदर इंक्वायरी करें, इस चीज़ की जांच करें, whether any advice and if so what advice was given, कि गवर्नर को किसी तरह की कोई एडवाइस दी गई थी, है ना, was given. The Sarkaria commission on centre state relations, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपके एग्जाम्स में पूछा जा सकता है कि भाई जो सरकारिया आयोग है वो किस चीज़ से संबंधित है। तो सरकारी आयोग जो है केंद्र और राज्य के संबंधों से संबंधित है। पूछा जा सकता है कि भाई सरकारी आयोग जो है गरीबी मिटाने से संबंधित है, बेटी बचाओ से संबंधित है, केंद्र राज्यों के संबंध से संबंधित है। तो सरकारी आयोग बनाया गया था केंद्र राज्यों के संबंधों से संबंधित जो बातें हैं उनको डिसाइड करने के लिए। तो the Sarkaria commission on centre state relations recommended कि भाई केंद्र और राज्यों के जो संबंध हैं इसके लिए सरकारिया कमीशन जो है बिठाया गया था और उसमें इस बात को रिकमेंड किया गया था, है ना, इस बात की जो है सिफारिश की गई थी, no change in this scheme, no change in this scheme, कि भाई ये जो वर्तमान व्यवस्था बनी हुई है इसमें किसी तरह का कोई चेंज न किया जाए। But it is time it is revisited, लेकिन अब समय हो गया है, it is time it is revisited, अब समय हो गया है कि इस बात पर जो है पुनर्विचार किया जाए, यानी कि गवर्नर्स की पावर्स और लिमिटेशंस पर जो है पुनः विचार किया जाए। आगे देखते हैं कि while, while as the linchpin of the constitutional apparatus, कि जो संवैधानिक हमारा उपकरण है, है ना, अपराटस का मतलब है एक डिवाइस, उपकरण। While as the linchpin, linchpin का मतलब होता है the most important part of something. While as the linchpin, तो सम, जो गवर्नर है उसे आप कह सकते हो कि गवर्नर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण आप कह सकते हो पार्ट है संविधान का। Governors indeed have a duty, governors जो है वास्तव में उनका, उनकी ये ड्यूटी है, उनका ये कर्तव्य है टू डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, कि वे संविधान को डिफेंड करें। डिफेंड का मतलब है रक्षा करना। एंड एनकरेज और कॉशन द इलेक्टेड रेजिम, और वे जो है प्रोत्साहित करें। एनकरेज का मतलब है प्रोत्साहन देना, कॉशन का मतलब है अलर्ट करना, चेतावनी देना द इलेक्टेड रेजिम, कि चुनी हुई जो शासन व्यवस्था है, रेजिम का मतलब है सिस्टम, चुनी हुई शासन व्यवस्था, कि चुनी हुई जो शासन व्यवस्था है उसको चेतावनी देना, उसको एनकरेज करना, ये गवर्नर्स की वास्तव में ड्यूटीज़ है।
द इम्प्रेशन का मतलब है इस तरह के संकेत, that governors are not obliged, obliged का मतलब होता है कि भाई आपको कोई बात माननी पड़ेगी, ऑब्लाइज्ड टू हीड का मतलब होता है ध्यान देना, to obliged, oblige, not obliged to heed cabinet advice, persist का मतलब है बने रहना, in some areas, that governors are not obliged to heed cabinet advice persist in some areas, कि अभी भी कई क्षेत्रों में ये बात जो है बनी हुई है कि क्या बात बनी हुई है कि जो गवर्नर्स हैं वे ऑब्लाइज नहीं है, वे इस बात को मानने को जो है बाध्य नहीं है। टू हीड का मतलब है ध्यान देना, कैबिनेट एडवाइस, कि अभी भी कई क्षेत्रों में हमें देखने को मिल रहा है कि गवर्नर्स जो हैं वे कैबिनेट एडवाइस को, कैबिनेट, कैबिनेट एडवाइस पर ध्यान देने के लिए, कैबिनेट एडवाइस की बातों को मानने के लिए जो है बाध्य नहीं है। एट अ टाइम, एक ऐसे समय पर, व्हेन रीजनल पॉलिटिकल फोर्सेस, एक ऐसे समय पर जब जो क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टीज हैं आर एक्टिवली, वे सक्रिय रूप से इस बात को चाह रही हैं, सीख का मतलब है चाहना, to be heard by the centre, कि भाई क्षेत्रीय पार्टीज जो हैं वे सक्रिय रूप से इस बात को चाह रही हैं कि केंद्र सरकार उनको सुने। तो ऐसे में इट मे बी टाइम, कि यह समय है, शायद ये समय है, दैट द प्रोविजंस, कि जो प्रावधान है, relating to the governor's role, कि गवर्नर के रोल से जुड़े हुए जो प्रावधान हैं आर अमेंडेड, उनको जो है इम्प्रूव किया जाए, उनको जो है संशोधित किया जाए। अमेंड का मतलब होता है संशोधित करना, सुधारना, इम्प्रूव करना। Identifying areas of discretion, discretion का मतलब है कि आप कहाँ अपना स्वयं का जजमेंट दे सकते हो, आप कहाँ जो है अपनी बुद्धि का प्रयोग कर सकते हो, है ना, अपने, अपने हिसाब से जो है जजमेंट दे सकते हो। आइडेंटिफाइंग एरियाज ऑफ डिस्क्रिशन, तो उन एरियाज को, उन क्षेत्रों को पहचानना कि कहाँ गवर्नर अपने जो है विवेक का इस्तेमाल कर सकता है और कहाँ नहीं। Fixing a time frame for them to act, governors जो है उनके लिए एक समय सीमा निर्धारित करना कि भाई इस समय सीमा के अंतर्गत जो है उन्हें एक्शन लेना होगा। एंड मेकिंग इट एक्सप्लिसिट, और इस बात को बिल्कुल स्पष्ट करना दैट दे आर ऑब्लाइज्ड, कि वे जो है ऑब्लाइज्ड हैं, यानी कि वे मानने को बाध्य हैं, to go by cabinet advice, यानी कि कैबिनेट के द्वारा जो भी एडवाइस उन्हें दी जाती है, मंत्रिमंडल के द्वारा जो एडवाइस उन्हें दी जाती है उसको मानने के लिए वे बाध्य हैं। ऑन डीलिंग विथ बिल्स, कि भाई किसी भी तरह के जो विधेयक आते हैं, डीलिंग विथ का मतलब है किसी चीज़ का, किसी चीज़ से, अ, स-, पेश आना, निपटना किसी चीज़ से।
कि किसी भी तरह के जो बिल्स आते हैं उन बिल्स के ऊपर जो एडवाइस मंत्रिमंडल के द्वारा दी जाती है तो उस, उस सलाह को मानना, तो ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं कैन बी कंसिडर्ड जिनके ऊपर विचार किया जा सकता है। रिगार्डिंग बिल्स, अगर हम बिल्स की बात करें, जो विधेयक हैं उनकी अगर हम बात करें, इट इज़ क्लियर, यह बिल्कुल स्पष्ट है दैट कि द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, कि भाई the constituent assembly passed the provision, कि हमारी जो संविधान सभा थी उसने कुछ प्रावधान जो है पास किए गवर्नर्स के, गवर्नर्स के लिए to return bills for a reconsideration only, कि गवर्नर जो है विधेयक को पुनः विचार के लिए लौटा सकता है सिर्फ तब, only on, only on the express assurance. Express का मतलब है, एक्सप्रेस अश्योरेंस का मतलब है आश्वासन, कि अभिव्यक्त किया जाए, यानी कि गवर्नर इस आश्वासन को अभिव्यक्त करता है that they have no discretion at all, कि भाई कुछ ऐसे बिल्स हो सकते हैं जिनके ऊपर गवर्नर को अपने विवेक का इस्तेमाल करने का, मतलब कुछ ऐसे बिल्स हो सकते हैं जहां पर गवर्नर्स जो है अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का प्रयोग नहीं कर सकता, तो ऐसे हालातों में वो क्या कर सकता है, उस बिल को जो है पुनः विचार के लिए लौटा सकता है। इन एडिशन, इसके अतिरिक्त, as suggested by the M M Punchhi commission, जैसा कि एम एम पुंछी आयोग ने सुझाया है, ending the practice of burdening governor, कि इस प्रैक्टिस को, इस जो ये जो सिस्टम हमने बना रखा है ना, इसको समाप्त किया जाए। क्या सिस्टम हमने बना रखा है? हमारे पास एक सिस्टम है, बर्डन का मतलब है किसी को अतिरिक्त भार दे देना, किसी को अतिरिक्त कार्य सौंप देना। Burdening governors with the office of chancellor in universities. वर्तमान सिस्टम क्या है कि जो गवर्नर होता है वह यूनिवर्सिटीज़ का चांसलर भी होता है, यानी कि यूनिवर्सिटी के चांसलर का पद भी गवर्नर संभालता है। तो ये जो अतिरिक्त भार हमने गवर्नर को दे रखा है इसको भी हटाया जाना चाहिए, है ना, इसको समाप्त किया जाना चाहिए। तो ये जो बात है शुड ऑल्सो बी कंसिडर्ड, इस बात के ऊपर भी विचार किया जाना चाहिए कि भाई एम एम पुंछी आयोग ने इस बात को सुझाया था कि गवर्नर को हमने अतिरिक्त जिम्मेदारी दे रखी है office of chancellor in universities, है ना, जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनमें गवर्नर जो है चांसलर का कार्य भी संभालता है, तो इस कार्य से उसको जो है छुट्टी दे देनी चाहिए और इस पर भी जो है विचार करने की ज़रूरत है। ये बात जो एम एम पुंछी कमीशन ने सुझाई है इस पर भी विचार करने की ज़रूरत है कि क्या गवर्नर को यूनिवर्सिटीज़ का चांसलर बनाए रखा जाए या फिर इस प्रैक्टिस को समाप्त कर दिया जाए, इस पर भी विचार करने की ज़रूरत है। तो ये था हमारा आज का एडिटोरियल जिसमें हमने डिस्कस की ऐसी बातें कि भाई जो गवर्नर है उसके क्या रोल्स है, क्या उसकी ड्यूटीज़ है, और कुछ कई कुछ ऐसी बातें हैं जिनको लेकर लगातार हमें जो है टकराव देखने को मिलता है ना, कि भाई जो गवर्नर है और जो चुनी हुई सरकार है उनके बीच में कुछ बातें हैं जिनको लेकर हमें लगातार टकराव देखने को मिलता है। तो इन बातों के ऊपर विचार किया जाना ज़रूरी है और कुछ संशोधन किया जाना ज़रूरी है।